प्रश्न दिया गया है कि k का मान ज्ञात कीजिए यदि रेखाएं x minus one upon minus three equal to y minus two upon two k equal to z minus three upon two तथा x minus one upon three k equal to y minus five upon one equal to z minus six upon minus five परस्पर लंबवत हैं। तो पहले हम यहाँ पर रेखाओं के समीकरण को देखते हैं। रेखाओं के समीकरण हैं x minus one upon minus three equal to y minus two upon two k equal to z minus three upon two, मान लेते हैं समीकरण एक है, तथा x minus one upon three k equal to y minus five upon one equal to z minus six upon minus five, समीकरण दो। तो यहाँ पर यदि हम तुलना करें तो ये a one b one c one है, a one equal to minus three, b one equal to two k और c one equal to two, a two that is three k, b two that is one और c two that is minus five. दिया गया है कि रेखाएं परस्पर लंबवत हैं, अतः a one a two, a one a two plus b one b two plus c one c two equal to zero मिलेगा। तो a one a two minus nine k, one into two k that is b one b two और सी वन सी टू तो मिल जाएगा minus ten that is equal to zero. इन दोनों को सॉल्व करेंगे, माइनस सेवन के टेन को उधर पक्षांतर कर देते हैं तो मिल जाएगा minus seven k equal to ten, then k equal to minus ten upon seven. तो ये के का मान है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। अगला प्रश्न दिया गया है कि बिंदु टू माइनस थ्री फोर की समतल x plus y plus z equal to five से दूरी रेखाओं x by three equal to y by four equal to z by five के समांतर कीजिए। तो पहले हम उस अभिष्ट रेखा का समीकरण ज्ञात कर लेते हैं। बिंदु टू माइनस थ्री फोर से जाने वाली तथा रेखा x by three equal to y by four equal to z by five के समांतर रेखा का समीकरण।
जैसा कि आप जानते हैं कि दो समांतर रेखाओं की दिक कोज्याएँ बराबर होती है, तो यहाँ से ये ए वन या ए बी सी ये सेम रहेगा और इस बिंदु से होकर के जा रही है तो x minus x one upon a हम ऐसा लिखते हैं equal to y minus y one upon b equal to z minus z one upon c. तो ये बिंदु एक्स वन वाई वन और जेड वन हो जाएगा, तो हमें मिल जाएगा x minus two upon three equal to y minus minus plus three upon four equal to z minus four upon five. तो यह वह रेखा का समीकरण मिल गया। हम यह मान करके चलते हैं कि ये आर के बराबर है। तो रेखा एक पर स्थित किसी बिंदु का निर्देशांक हम निकालेंगे। रेखा एक पर स्थित बिंदु के निर्देशांक मान लेते हैं कि वह बिंदु P है। तो फर्स्ट और लास्ट को कंपेयर करेंगे, थ्री आर प्लस टू ये इसका एक्स निर्देशांक मिल जाएगा, फोर आर माइनस थ्री और फाइव आर प्लस फोर, ये बिंदु का हमें निर्देशांक मिल गया। और बिंदु P जो है, बिंदु P समतल x plus y plus z equal to five पर स्थित है। इस पर स्थित है तो बिंदु का निर्देशांक समतल के समीकरण को संतुष्ट करेंगे। तो हमें मिल जाएगा x के स्थान पर हम रखेंगे three r plus two, y के स्थान पर रखेंगे फोर आर माइनस थ्री और z के स्थान पर रखेंगे five r plus four equal to five. देखिए five r plus four r, चार और तीन सात, सात और पाँच बारह, तो यहाँ से मिल जाएगा ट्वेल्व आर. अब देखिए दो और चार छः, छः में तीन घटाएंगे मिल जाएगा तीन, और तीन को उधर पक्षांतर करेंगे तो पाँच ऋण तीन मिल जाएगा दो। तो यहाँ से आपको मिल गया है आर बराबर एक बटे छः, ये आर का मान हमें मिल चुका। तो रेखा एक और समतल का प्रतिच्छेद बिंदु, रेखा एक और समतल का प्रतिच्छेद बिंदु, ये जो मान हमें मिला है इसको हम P के निर्देशांक में जो R के स्थान पर इसको रख देंगे और सॉल्व करेंगे तो हमें मिल जाएगा three into one by six मिल जाएगा one by two plus two, ये four into one by six तो four by six that is two by three, और five by six plus four, यह बिंदु हमें मिल गया। हमें अभिष्ट दूरी ज्ञात करनी है दो ऋण तीन चार से इस बिंदु के बीच की दूरी। तो हम उसे लिखेंगे कि अतः अभिष्ट दूरी बराबर P से दो ऋण तीन चार की दूरी, दो बिंदुओं के बीच की दूरी का सूत्र लगाएँगे और हम सरल करेंगे। सो ये हो जाएगा one by two plus two minus two का square plus two by three minus three minus और माइनस प्लस थ्री का square plus five by six plus four minus four का स्क्वायर। सो अल्टीमेटली जब इसे सॉल्व करेंगे तो ये plus two minus two cancel, minus one by two का स्क्वायर वन बाई फोर और ये टू बाई थ्री का स्क्वायर फोर बाई नाइन और फाइव बाई सिक्स का square twenty five by thirty six. अगर अल्टीमेटली इसका चार नौ और छत्तीस, इसका लघुत्तम समापवर्त आएगा छत्तीस, ये आएगा नौ और ये आएगा सोलह और ये आएगा पच्चीस, नौ और सोलह पच्चीस, पच्चीस और पच्चीस पचास, पचास बटे छत्तीस, तो और छत्तीस का वर्गमूल छः और इसको आप लिख सकते हैं पच्चीस गुणित दो, तो ये पाँच वर्गमूल दो। तो ये अभिष्ट दूरी जो है यह है पाँच वर्गमूल दो बटे छः इकाई। यही वह उत्तर है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था। अगला प्रश्न दिया गया है कि बिंदु एक दो तीन से होकर जाने वाली उस रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए जो कि बिंदुओं ऋण चार सात दो और पाँच ऋण तीन ऋण दो को मिलाने वाली रेखा के समांतर है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि दो समांतर रेखाओं की दिक अनुपात और दिक कोज्याएं बराबर होती है। तो यहाँ से हम एक दो तीन से होकर के जाने वाली रेखा का समीकरण पहले ज्ञात कर लेंगे और फिर उसके बाद दो बिंदु दिया गया है माइनस फोर सेवन टू और five minus three minus two, इन दोनों से होकर जाने वाली रेखा का समीकरण भी निकाल सकते हैं। और यदि यह नहीं ज्ञात करना है तो हम पहले दिक अनुपात निकालेंगे और दिक अनुपात समांतर रेखाओं की बराबर होती है, उससे तुलना करके वह मान हमें मिल जाएगा। तो हम लिखेंगे कि बिंदु एक दो तीन से होकर जाने वाली रेखा का समीकरण So x minus one upon a equal to y minus two upon b equal to z minus three upon c. मान लेते हैं कि समीकरण एक है जहां ए बी सी रेखा के दिक अनुपात हैं। अब बिंदुओं मान के चलते हैं कि या मान लेते हैं कि पहला बिंदु है A minus four seven two तथा दूसरा बिंदु है B five minus three minus two को मिलाने वाली रेखा के दिक अनुपात। तो दिक अनुपात जो होता है ये x two minus x one, तो five minus minus plus four minus three minus seven और minus two minus two minus two, अर्थात नाइन माइनस टेन और माइनस फोर है। तो जैसा कि हम जानते हैं कि समांतर रेखाओं की दिक कोज्याएं या दिक अनुपात समांतर रेखाओं के दिक अनुपात समान होते हैं, अतः a equal to nine, b equal to minus ten और c equal to minus four. समीकरण एक में रखने पर हमें अभिष्ट समीकरण मिल जाएगा x minus one upon nine equal to y minus two upon minus ten equal to z minus three upon minus four. प्रश्न दिया गया है कि उस रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए जो बिंदु ज़ीरो माइनस थ्री टू से होकर जाती है तथा रेखाओं x minus one upon one equal to y minus two upon three equal to z minus three upon minus two और x minus three by two equal to y minus two upon minus two equal to z minus one upon one पर लंबवत है। तो पहले तो हम जो बिंदु दिया गया है ज़ीरो माइनस थ्री टू, इससे होकर जाने वाली रेखा का समीकरण लिखेंगे और फिर जैसा कि दिया हुआ है कि रेखाएं जो हम ज़ीरो माइनस थ्री टू से होकर जाने वाली है वह इन दो रेखाओं से परस्पर लंबवत है, तो वहां से हम एल एम एन में दो समीकरण ज्ञात करेंगे और फिर वहां से एल एम एन का मान ज्ञात करके पुनः उस समीकरण में रख देंगे, तो हमें वह अभिष्ट रेखा का समीकरण मिल जाएगा जो कि चाहिए है।
बिंदु ज़ीरो माइनस थ्री टू से होकर जाने वाली रेखा का समीकरण x minus zero upon L equal to y minus minus plus three upon m equal to z minus two upon n. मान लेते हैं कि समीकरण एक है। तो यदि रेखा एक दी गई रेखाओं पर लंबवत है, दी गई रेखाओं अर्थात x minus one upon one equal to y minus two upon three equal to z minus three upon minus two तथा x minus three upon two equal to y minus two upon minus two equal to z minus one upon one पर लंबवत है। अतः जैसे कि आप जानते हैं कि दो रेखाएँ परस्पर लंबवत होती है यदि L one L two plus M one M two plus N one N two equal to zero हो, तो यहाँ से इस रेखा से एक समीकरण मिलेगा एल एम एन में और इस रेखा से दूसरा समीकरण मिलेगा एल एम एन में। तो यहाँ से one into L L three into M three M plus minus two into N, तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा minus two N equal to zero. Similarly two L minus two M plus N equal to zero. अब इन दोनों रेखाओं के समीकरण को या इन दोनों दो इन दोनों समीकरणों को सरल करने के लिए हम वज्रगुणनखंड विधि का उपयोग करेंगे। तो हमें मिल जाएगा L upon three into one that is three minus minus two minus two plus four equal to minus M upon one into one one minus minus two into two that is plus four equal to N upon one into minus two minus two minus three into two that is six. तो इसको सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा L upon minus one equal to M upon minus five equal to N upon minus eight. अब तीनों में ऋण चिन्ह है, तीनों को कैंसिल कर देते हैं और हम लिखेंगे L upon one equal to M upon five equal to N upon eight equal to K, ये हम मान करके चलते हैं। अब यहाँ से हमें एल एम और एन का मान मिल जाएगा L equal to K, M equal to five K और N equal to eight K. L M और एन तीनों का मान हमें के के पदों में मिल गया है। अब इन समी इन जो मान है के वाला मान, इनको समीकरण एक में रखने पर हमें अभिष्ट रेखा का समीकरण मिल जाएगा। तो अभिष्ट रेखा का समीकरण एल एम एन का मान समीकरण एक में रखने पर हमें मिल जाएगा x minus zero upon k equal to y plus three upon five k equal to z minus two upon eight k. तो अल्टीमेटली जब सॉल्व करेंगे तो मिल जाएगा x upon one equal to y plus three upon five equal to z minus two upon eight. तो ये अभिष्ट रेखा का समीकरण है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था।
रेखा x minus x one upon L equal to y minus y one upon m equal to z minus z one upon n और समतल a x plus b y plus c z plus d equal to zero के बीच का कोण ज्ञात करना। तो इन दोनों अर्थात समतल और रेखा के बीच का जो कोण होगा, यदि इसे हम फाई से प्रदर्शित करें तो हमें मिल जाएगा sine phi equal to L A plus M B plus N C whole upon square root over L square plus M square plus N square into square root over A square plus B square plus C square. तो यहाँ से हम ये देख सकते हैं कि रेखा और समतल यदि समांतर होंगे तो फाई इक्वल टू ज़ीरो मिलेगा, और आपको यह पता है कि साइन फाई अर्थात साइन ज़ीरो ज़ीरो होता है। तो यहाँ पर हम तिर्यक गुणा कर देंगे तो इस प्रकार हमें प्राप्त होगा L A plus M B plus N C equal to zero. यह वह स्थिति है, या यदि हमें यह सिद्ध करना हो कि एक रेखा और समतल दोनों परस्पर समांतर हैं तो हम यह सिद्ध करेंगे कि L A plus M B plus N C equal to शून्य है।
रेखा x minus x one upon L equal to y minus y one upon m equal to z minus z one upon n और समतल a x plus b y plus c z plus d equal to zero के बीच का कोण ज्ञात करना। रेखा और समतल के अभिलंब के बीच का कोण रेखा और समतल के बीच के कोण का कोटि पूरक या कॉम्प्लीमेंट होता है। चित्र में आप इस प्रकार देख सकते हैं। माना रेखा और समतल के अभिलंब के बीच जो कोण है यह थीटा है, तो इस प्रकार हम लिखेंगे cos theta equal to L A plus M B plus N C whole upon square root over L square plus M square plus N square into square root over A square plus B square plus C square. यदि रेखा और समतल के मध्य का कोण फाई हो तो हम लिखेंगे phi plus theta equal to 90 degree, that implies theta equal to 90 minus phi. तो इस प्रकार दोनों पक्षों पर यदि हम कॉस फंक्शन अप्लाई करेंगे तो हमें मिल जाएगा cos theta equal to cos of 90 minus phi. और जैसा कि आपको पता है कि cos 90 minus theta sine theta होता है, तो यहाँ पर हमें मिल जाएगा साइन फाई।
तो अतः हम यह लिख सकते हैं कि sine phi equal to L A plus M B plus N C whole upon square root over L square plus M square plus N square into square root over A square plus B square plus C square. रेखा समतल के समांतर होगी यदि हम phi equal to zero put करें तो हमें वह स्थिति मिल जाएगा, अर्थात यदि L A plus M B plus N C equal to zero होगा तब समतल रेखा के समांतर होगी या रेखा समतल के समांतर होगी। यदि रेखा समतल पर लंब है तब समतल का अभिलंब रेखा के समांतर होगा, अर्थात L upon A equal to M upon B equal to N upon C. तो इन सूत्रों का उपयोग करके हम रेखा और समतल के बीच का कोण ज्ञात करेंगे और यदि रेखा और समतल समांतर हैं तो उसे भी हम सिद्ध कर पाएंगे। आइए देखते हैं इससे संबंधित कुछ प्रश्न।
अब आ जाते हैं प्रश्नावली ग्यारह सी दशमलव तीन प्रश्न क्रमांक एक का दूसरा प्रश्न दिया हुआ है कि रेखा x minus one upon two equal to y minus two upon five equal to z plus four upon four और समतल two x minus three y plus six eight plus six z minus eight equal to zero के बीच का कोण ज्ञात कीजिए। तो रेखा का जो समीकरण दिया गया है वहां से हम उसका दिक अनुपात ले लेते हैं और फिर समतल पर अगर हम अभिलंब खींचे तो उसके जो दिक अनुपात होंगे वो हम यहाँ से ज्ञात कर सकते हैं। तो इसके बाद में फिर रेखा और समतल के बीच का कोण हम ज्ञात कर सकते हैं सूत्र का उपयोग करके। तो रेखा का समीकरण ये है x minus one upon two equal to y minus two upon five equal to z plus four upon four. तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि रेखा के दिक अनुपात टू फाइव फोर है। अब दिया है समतल का समीकरण। समतल का समीकरण है two x minus three y plus six z minus eight equal to zero. तो इससे हम यह लिख सकते हैं कि समतल, समतल पर अभिलंब यदि हम खींचें के दिक अनुपात हम यहाँ से ज्ञात कर सकते हैं। तो दिक अनुपात इसका गुणांक दो, उसका गुणांक ऋण तीन और उसका गुणांक छः, तो दो ऋण तीन छः है। अब यह मान करके चलते हैं कि माना रेखा और समतल के बीच का कोण थीटा है, तब समतल पर अभिलंब और रेखा के बीच का कोण 90 माइनस थीटा होगा। तो इसलिए हम सूत्र का उपयोग करेंगे cos theta equal to a one a two plus b one b two plus c one c two upon square root over a square plus b square, a one square plus b one square plus c one square into square root over a two square plus b two square plus c two square, इसका उपयोग करेंगे। तो यहाँ से दो और दो का गुणा हो गया चार, ऋण तीन और पाँच का गुणा ऋण पंद्रह, छः और चार का गुणा चौबीस अपॉन स्क्वायर रूट ओवर दो, दो का वर्ग चार, पाँच का वर्ग पच्चीस और चार का वर्ग सोलह। इसी तरीके से दो का वर्ग चार, तीन का वर्ग नौ और छः का वर्ग छत्तीस। तो यहाँ से आपको मिल जाएगा अट्ठाईस ऋण पंद्रह बटे सोलह और चार बीस, बीस और बीस चालीस पाँच पैंतालीस, और यहाँ से देखिए छत्तीस और चार चालीस और नौ उनचास। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो अंश में मिल जाएगा तेरह और ये सात, और वर्गमूल पैंतालीस को हम और सरल नहीं कर सकते। पंद्रह और तीन इस तरीके से पैंतालीस को लिखा जा सकता है, पंद्रह तिया पैंतालीस, और पंद्रह को फिर से लिखा जा सकता है पाँच गुना तीन। तो यदि इसका हम वर्गमूल निकालेंगे तो यहाँ से निकाल करके आएगा तीन वर्गमूल पाँच। तो ये मान हम यहाँ पर रख देते हैं और हमें मिल जाएगा तेरह बटे सात, सात गुना तीन वर्गमूल पाँच, तो सात तिया इक्कीस, तीन सौ तेरह बटे इक्कीस वर्गमूल पाँच। ये कॉस नाइन्टी माइनस थीटा, ये आपको मिल जाएगा साइन थीटा। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं theta equal to sine inverse तेरह बटे इक्कीस वर्गमूल पाँच, और यही वह उत्तर है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। प्रश्न दिया गया है कि उस समतल का समीकरण ज्ञात कीजिए जो बिंदुओं टू माइनस वन जीरो और थ्री माइनस फोर फाइव से होकर जाता है तथा रेखा two x equal to three y equal to four z के समांतर है। तो पहली बात ये कि हम बिंदु टू माइनस वन जीरो से होकर जाने वाली समतल का समीकरण लिखते हैं और फिर आगे बढ़ेंगे। बिंदु टू माइनस वन जीरो से होकर जाने वाली समतल का समीकरण सही हो जाएगा a into x minus x one plus b into y minus y one plus c into z minus z one equal to zero. मान लेते हैं कि समीकरण एक है। तो यह समतल जो है, यह समतल एक बिंदु, दूसरा बिंदु जो है उससे भी जाता है। तो ये है थ्री माइनस फोर फाइव से भी होकर जाता है। अतः बिंदु के निर्देशांक इस समतल के समीकरण को संतुष्ट करेंगे। इसका मतलब ये कि x के स्थान पर तीन, y के स्थान पर ऋण चार और z के स्थान पर पाँच रख देंगे इस समीकरण में, तो हमें मिल जाएगा a into three minus two plus b into minus four plus one plus c into five equal to zero. So three minus two one, one into a a minus four plus one minus three, तो ये माइनस थ्री बी और ये five c equal to zero. मान करके चलते हैं कि ये समीकरण दो है। अब जो रेखा का समीकरण दिया गया है, रेखा का समीकरण ये है two x equal to three y equal to four z. देखिए दो तीन और चार, इसका लघुत्तम समापवर्त निकालेंगे आएगा बारह। तो इस पूरे समीकरण को बारह से भाग दे देंगे। दो एक्स बटे बारह बराबर तीन वाई बटे बारह बराबर चार जेड बटे बारह, तो मिल जाएगा एक्स बटे छः बराबर वाई बटे चार बराबर जेड बटे तीन। मान करके चलते हैं कि यह समीकरण तीन है। अब समतल एक रेखा तीन के समांतर है, तो समतल एक पर अभिलंब रेखा तीन पर लंबवत होगा। इसी वजह से a one a two plus b one b two plus c one c two equal to zero, इस कंसेप्ट से हमें एक दूसरा समीकरण मिल जाएगा। तो हम लिखेंगे कि यदि समतल एक रेखा तीन के समांतर है तो समतल एक पर अभिलंब रेखा तीन के लंबवत होगा।
अतः A one six into A plus four into B plus three into C equal to zero. मान करके चलते हैं कि समीकरण चार है। अब समीकरण दो और चार से, समीकरण दो व चार, समीकरण दो चार को एक साथ लिख लेते हैं ताकि तिर्यक गुणा करना या वज्रगुणनखंड विधि से सरल करना थोड़ा आसान हो। A minus three B plus five C equal to zero और ये है six A plus four B plus three C equal to zero. इन दोनों को वज्र गुणनखंड विधि से हल करेंगे तो हमें मिल जाएगा A upon minus three into three minus nine minus five into four twenty equal to minus B upon one into three three minus six into five thirty equal to C upon one into four four minus six into minus three minus eighteen. तो अल्टीमेटली आपको मिल जाएगा A upon minus twenty nine equal to minus, देखिए three minus thirty minus twenty seven, तो माइनस और माइनस अल्टीमेटली प्लस हो जाएगा, तो बी अपॉन ट्वेंटी सेवन मिल जाएगा इक्वल टू सेवन अपॉन अट्ठारह और चार बाईस। अब ये मान करके चलते हैं कि यह के के बराबर है, तो यहाँ से हम ए का मान, बी का मान और सी का मान के के पदों में निकाल सकते हैं। सो ए बराबर माइनस ट्वेंटी नाइन के, बी बराबर ट्वेंटी सेवन के और सी बराबर ट्वेंटी टू के। ए बी सी के मान को समीकरण एक में रख देंगे तो हमें अभिष्ट समीकरण मिल जाएगा। तो अतः ए बी सी के मान को समीकरण एक में रखने पर अभिष्ट समतल का समीकरण ए, तो यह है माइनस ट्वेंटी नाइन के, फिर x minus two plus B, तो यह है twenty seven k y plus one plus C twenty two k plus z, z minus zero that is z equal to zero. इस पूरे टर्म में k है, k constant है, उसको कैंसिल कर देंगे वैनिश निकाल करके और हम आगे सरल करेंगे। तो twenty nine minus x minus twenty nine x, x वाला पद, y वाला पद ट्वेंटी सेवन वाई और z वाला पद ट्वेंटी टू जेड। अब फिर constant term minus twenty nine minus two दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस फिफ्टी एट मिल जाएगा, plus fifty eight, twenty seven plus one twenty seven और ये वाला टर्म है ज़ीरो। अल्टीमेटली हमें जो समीकरण मिल रहा है ये इसमें हम माइनस का गुणा कर देते हैं तो मिल जाएगा twenty nine x minus twenty seven y minus twenty two z और इन दोनों को ऐड करेंगे तो मिल जाएगा माइनस एटी फाइव और पक्षांतर करेंगे तो मिल जाएगा प्लस एटी फाइव। तो ये वह अभिष्ट समीकरण है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था, जो हमें प्राप्त हुआ है twenty nine x minus twenty seven y minus twenty two z equal to eighty five. अगला प्रश्न दिया गया है कि बिंदुओं टू टू वन और वन माइनस टू थ्री से होकर जाने वाले तथा रेखा x minus one upon one equal to y plus two upon three equal to z minus three upon four के समांतर समतल का समीकरण ज्ञात कीजिए। जिस प्रकार हमने पूर्व प्रश्न में सरल किया था, कंसेप्ट लगभग वही है और फिर आगे हमें प्रोसेस करना है। तो पहले टू टू वन और वन माइनस टू थ्री से होकर जाने वाले समतल का समीकरण हम ज्ञात कर सकते हैं। बिंदु टू टू वन से जाने वाले समतल का समीकरण ये आपको मिल जाएगा a into x minus two plus b plus b into y minus two plus c plus c into z minus one equal to zero. माना कि ये समीकरण एक है। अब यह समतल जो है, यह समतल एक बिंदु, दूसरा जो बिंदु दिया गया है वन माइनस टू थ्री से भी होकर जाता है, अतः बिंदु के निर्देशांक समतल के समीकरण को संतुष्ट करेंगे। X के स्थान पर एक, y के स्थान पर ऋण दो और z के स्थान पर हम तीन रखेंगे। जाएगा a into one minus two plus b into minus two minus two plus c into three minus one equal to zero. तो टू माइनस वन ये मिल जाएगा minus a minus four b plus two c equal to zero. मान करके चलते हैं कि ये समीकरण दो है। इसमें काम करते हैं कि इसमें माइनस चिन्ह का गुणा कर देते हैं तो मिल जाएगा a plus four b minus two c equal to zero और इसे हम समीकरण दो का नाम देते हैं। अब जो समतल एक है दी गई रेखा के समांतर है, अतः a plus one a plus three into b that is three b plus four into c four c equal to zero. ये समीकरण तीन। समीकरण दो और तीन से, समीकरण दो व तीन से वज्रगुणनखंड विधि का उपयोग करेंगे और सीधा मान ज्ञात कर पाएंगे। A upon four into four that is sixteen minus और minus plus two into three six equal to minus b upon four into one that is four minus minus plus ये टू और ये c upon three minus four. Solve करेंगे तो हमें मिल जाएगा a upon twenty two equal to minus b upon six equal to c upon minus one. अब मान करके चलते हैं कि ये के के बराबर है, सो यहाँ से हमें मिल जाएगा a equal to twenty two k, b equal to minus six k और c equal to minus k. अतः ए बी सी का मान समीकरण एक में रखने पर अभीष्ट समतल का समीकरण मिल जाएगा। अभीष्ट समतल का समीकरण, so this is twenty two k x minus two minus six k y minus two minus k z minus one equal to zero. तीनों पदों पर के उभयनिष्ठ निकाल करके हम कैंसिल कर सकते हैं और फिर हमें मिल जाएगा twenty two into x minus two minus six into y minus two minus one into z minus one equal to zero. तो यहाँ से मिल जाएगा twenty two x minus six y minus z. अब ट्वेंटी टू और फोर का मल्टीप्लाई करेंगे तो मिल जाएगा माइनस फोर्टी फोर, माइनस और माइनस प्लस ट्वेल्व और plus one equal to zero. So this is twenty two x minus six y minus z और सॉल्व करके उधर ले जाएंगे तो आपको मिल जाएगा थर्टी वन। तो यही वह अभीष्ट समतल का समीकरण है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। बिंदु वन ज़ीरो ज़ीरो से जाने वाली उस रेखा का समीकरण ज्ञात कीजिए जो, जो कि एक्स जेड समतल पर लंब है। तो पहली बात यह कि हम वन ज़ीरो ज़ीरो से होकर जाने वाली किसी रेखा का समीकरण लिख लेते हैं और जैसा कि आप जानते हैं कि एक्स जेड समतल पर हमें y इक्वल टू ज़ीरो मिलेगा। तो इस कंसेप्ट का उपयोग करके हम दिक अनुपात के बीच में रिलेशन एस्टेब्लिश करेंगे और अभिष्ट उत्तर ज्ञात कर पाएंगे।
बिंदु वन ज़ीरो ज़ीरो से जाने वाली किसी रेखा का समीकरण। X minus one upon L equal to y minus zero upon m equal to z minus zero upon n. मान लेते हैं कि समीकरण एक है, जहाँ L M N L M N रेखा की दिक् कोज्याएँ हैं, दिक् कोज्याएँ हैं। अब जैसा कि आप जानते हैं कि एक्स जेड समतल में y equal to zero मिलता है, अर्थात दिया गया है कि रेखा एक समतल पर लंब है। तो हम जानते हैं कि रेखा एक और समतल दोनों, रेखा एक और समतल पर अभिलंब, जिसके दिक अनुपात है ज़ीरो वन ज़ीरो, तो समतल का दिक अनुपात ये आपको मिल जाएगा ज़ीरो वन ज़ीरो। ये दोनों परस्पर समांतर हैं। तो रेखा एक तथा समतल के लंबवत दिक अनुपात से L upon zero equal to M upon one equal to N upon zero. अब ये मान करके चलते हैं कि ये के के बराबर है, तो यहाँ से मिल जाएगा L equal to zero, M equal to K और N equal to zero. L M N के मान को समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में मान रखने पर तो मिल जाएगा L x minus one upon zero equal to y upon k equal to z upon zero. That implies x minus one upon zero equal to y minus y by one equal to z by zero. इस पूरे समीकरण को हमने k से भाग दे दिया तो अल्टीमेटली हमें यही मिलेगा और यही वह अभिष्ट समीकरण है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था।
आइए हम देखते हैं कि रेखा के असममित रूप से सममित रूप में परिवर्तन किस प्रकार होता है। जैसा कि आप जानते हैं कि a one x plus b one y plus c one z plus d one equal to zero और a two x plus b two y plus c two z plus d two equal to zero, ये दोनों एक साथ रेखा के समीकरण को संतुष्ट करते हैं।
तो यहाँ पर हम दिक् कोज्या के अवधारणा का उपयोग करके रेखा के असममित रूप से सममित रूप में परिवर्तन करेंगे। आइए देखते हैं।
रेखा के समीकरण का असममित रूप। रेखा के समीकरण का असममित रूप से सममित रूप में परिवर्तन। Change the unsymmetrical form into symmetrical form of the equation of line. माना किसी रेखा के माना किसी रेखा को निम्न समीकरणों द्वारा निरूपित किया जाता है। A one x plus b one y plus c one z plus d one equal to zero समीकरण एक, और समीकरण दूसरा है a two x plus b two y plus c two z plus d two equal to zero. रेखा के इस असममित रूप को सममित रूप में परिवर्तित करने के लिए रेखा की दिक् कोज्याएं तथा रेखा पर स्थित किसी बिंदु के निर्देशांक का ज्ञात होना आवश्यक है। माना कि इस रेखा की दिक् कोज्याएं एल एम एन है, चूंकि यह रेखा समीकरण एक व दो से निरूपित समतलों पर स्थित है, तो हम x, y और z के स्थान पर एल एम एन रख देंगे और हमें दो समीकरण प्राप्त होंगे और फिर इन समीकरणों को हम सरल करेंगे। तो समीकरण हमें मिल रहा है a one L plus b one m plus c one n equal to zero, a two l plus b two m plus c two n equal to zero. इन समीकरणों को हल करेंगे हम वज्रगुणनखंड विधि का उपयोग करके, तो हमें मिल जाएगा L upon b one c two minus b two c one equal to m upon c one a two minus c two a one equal to n upon a one b two minus a two b one. अतः रेखा की दिक् कोज्याएं b one c two minus b two c one, c one a two minus c two a one, a one b two minus a two b one के समानुपाती हैं। रेखा पर असंख्य बिंदु होते हैं, तो सुविधा के लिए हम वह बिंदु लेंगे जहां यह रेखा समतल z equal to zero को मिलती है। अतः समीकरण एक और दो में z equal to zero रखने पर हमें समीकरण मिल जाएगा a one x plus b one y plus d one equal to zero और a two x plus b two y plus d two equal to zero. इन समीकरणों को पुनः वज्रगुणनखंड विधि का उपयोग करके सरल करने पर x upon b one d two minus b two d one equal to y upon a two d one minus a one d two equal to one upon a one b two minus a two b one.
अतः रेखा पर स्थित किसी बिंदु के निर्देशांक यदि हमें लिखने कहा जाए तो पहले और अंतिम अनुपात को और दूसरे और अंतिम अनुपात को तुलना करके हम x और y का मान ज्ञात कर सकते हैं और हमने z equal to zero यह मान करके ही सरल किया है। तो इस प्रकार बिंदु का निर्देशांक हमें मिलेगा b1 d2 minus b2 d1 upon a1 b2 minus a2 b1। इसका y coordinate है a2 d1 minus a1 d2 upon a1 b2 minus a2 b1 और इसका z coordinate है जीरो। अतः अभिष्ट रेखा का समीकरण कुछ इस प्रकार होगा। X minus जो बिंदु का निर्देशांक हमें मिला है वह पुट कर देंगे, then whole upon b1 c2 minus b2 c1 equal to y minus बिंदु का y coordinate then whole upon c1 a2 minus c2 a1 equal to z upon a1 b2 minus a2 b1। यदि a1 b2 minus a2 b1 equal to zero प्राप्त होता है तो ऐसा बिंदु चुनना चाहिए जहां रेखा समतल x equal to zero या y equal to zero को मिलती है। तो आइए देखते हैं इससे संबंधित प्रश्न, जहां पर हम यह देखेंगे कि रेखा के असममित समीकरण को सममित रूप में किस प्रकार परिवर्तित करेंगे, किस प्रकार परिवर्तित करते हैं।
प्रश्न दिया गया है कि रेखा x equal to a y plus b तथा z equal to c y plus d का सममित रूप ज्ञात कीजिए। सममित रूप हमें मिलता है x minus x one upon a equal to y minus y one upon b equal to z minus z one upon c। इस रूप में जो समीकरण होता है इसे हम सममित समीकरण कहते हैं। तो पक्षांतर का उपयोग करके हम अभिष्ट समीकरण ज्ञात कर पाएंगे। तो समीकरण दिया गया है x equal to a y plus b। So यहां से हम लिख सकते हैं x minus b equal to a y या फिर x minus b upon a equal to y। अब ये y upon one है बेसिकली। मान लेते हैं कि समीकरण एक है। अब दूसरा जो समीकरण दिया गया है z equal to c y plus d, तो यहां से हम लिख सकते हैं z minus d equal to c y और इसे पुनः पक्षांतर करके z minus d upon c equal to y by one. समीकरण एक व दो से, समीकरण एक व दो से दोनों का राइट हैंड साइड इक्वल है तो लेफ्ट हैंड साइड भी इक्वल होगा, अर्थात x minus b upon a equal to y by one equal to z minus d upon c। तो ये सममित समीकरण है रेखा का, जो कि हमें ज्ञात करने के लिए दिया गया था। अगला प्रश्न दिया गया है रेखा x plus y plus z equal to one
समीकरण अगला प्रश्न दिया गया है, रेखा x plus y plus z plus one equal to zero और four x plus y minus two z plus two equal to zero का सममित रूप ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पर हम दिक् कोज्या के कंसेप्ट का उपयोग करते हुए इस प्रकार के रेखा के समीकरण को सममित रूप हम ज्ञात कर पाएंगे। तो हम यह मान करके चलते हैं कि दी हुई रेखा की जो दिक् कोज्याएं हैं यह एल एम एन है। माना कि दी हुई रेखाओं की दिक् कोज्याएं एल एम एन है। अब चूंकि रेखाएं समतलों में स्थित है, अतः L plus M plus N equal to zero, x plus y plus z plus one equal to zero, वहां से हमें ये फॉर्म मिलेगा। और जो दूसरा समीकरण है four x, four x plus y minus two z plus two equal to zero, तो जो दूसरा समीकरण है four x plus y minus two z plus two equal to zero, यहां से हमें दूसरा समीकरण मिल जाएगा, ये four L plus M minus two N equal to zero. इन दोनों समीकरणों को हम वज्रगुणनखंड विधि से सरल करेंगे। L upon one into minus two that is minus two minus L one into one that is one equal to minus m upon one into minus two that is minus two minus four into one that is four equal to n upon one into one that is one minus four into one that is four. तो यहाँ से हमें समीकरण मिल जाएगा L upon minus three equal to equal to m upon minus minus plus six हो जाएगा यहाँ पे, और ये एन अपॉन माइनस थ्री। अब यदि इसमें माइनस साइन का मल्टीप्लाई करना चाहें तो मिल जाएगा L upon three equal to m upon minus six equal to N upon three, या फिर पूरे समीकरण को डिनोमिनेटर में जो है इसको हम तीन से भाग दे सकते हैं तो मिल जाएगा L upon one equal to m upon minus two equal to N upon one. तो ये हमें एक रिलेशन मिल चुका है। अब दी हुई रेखा जो है उसका दिक अनुपात वन माइनस टू वन है। दी हुई रेखा का रेखा के दिक अनुपात
दिक अनुपात वन माइनस टू वन है। अब हम ये मान करके चलते हैं कि माना रेखा समतल z equal to zero को प्रतिच्छेद करती है, इसलिए समतलों के समीकरण में z equal to zero हम पुट कर देंगे तो हमें मिल जाएगा x plus y plus z, x plus y plus one equal to zero और four x plus y plus two equal to zero. मान करके चलते हैं कि समीकरण एक है और ये समीकरण दो है। समीकरण एक और दो को वज्रगुणनखंड विधि से हल करेंगे तो मिल जाएगा x upon two into one that is two minus one into one one equal to minus y upon one into two that is two minus one into four that is four equal to, यहाँ पर, यहाँ पर z तो नहीं है, यहाँ पर वन लिखेंगे, one upon one into one that is one minus four one into four that is four. तो यहाँ से आपको मिल जाएगा x upon one equal to y upon two equal to one upon minus three. तो यहाँ से हम सॉल्व करके x equal to one, minus one by three और y equal to minus two by three ये मान निकाल सकते हैं। तो यह रेखा पर दी हुई किसी बिंदु के निर्देशांक यहाँ से हमें मिल जाएगा, रेखा पर स्थित बिंदु के निर्देशांक एक्स वाई जीरो, तो ये minus one by three minus two by three और ज़ीरो है। तो रेखा का सममित रूप यदि हमें निकालना है तो रेखा का सममित रूप x माइनस एक्स वन, तो ये x minus one by three upon जो हमें one two one minus two one, one, one minus two one, यहाँ से हम उस अनुपात को लिखेंगे y minus two by three upon minus two equal to z minus zero upon one है, और यही वह मान है जो कि हमें ज्ञात करने के लिए कहा गया था।